हेलो फ्रेंड, मैं आर के एक बार फिर से आपका इस हमारे YouTube channel BSc bio Wallah में स्वागत है। दोस्तों, आज हम Bsc first semester की previous year question paper को सॉल्व करने वाले हैं। आपको पता है कि आपका जो पेपर है वो जनवरी या फिर फरवरी में, जनवरी लास्ट वीक या फिर फरवरी में होने वाला है, ठीक। तो लेकिन अभी कुछ जो है कि यूनिवर्सिटी द्वारा अभी पेपर में कुछ रुकावट हो रही है क्योंकि ठंड के कारण, ठीक। तो पेपर आपका या फिर जनवरी लास्ट वीक या फिर फरवरी में होने वाला है। तो आज उसी संदर्भ में हम जूलॉजी का पेपर सॉल्व कराने वाले हैं। बॉटनी का पेपर मैंने सॉल्व करा दिया है, आज हम जूलॉजी का पेपर सॉल्व कराएंगे। जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा कि यह बीएससी पार्ट वन यानी कि Bsc first semester का एग्जामिनेशन पेपर है। कब का है? 2022 का, ठीक। तो आपको दिख रहा होगा यानी कि बीएससी पार्ट वन का पेपर है। कब का है? ये 2022 का पेपर है जो पिछली ईयर यानी कि previous year question paper में आया हुआ था, ठीक। तो जो ये पेपर का नाम है यानी कि बीएससी पार्ट वन का जो पेपर का नाम होता है ये अकॉर्डिंग टू नेप यानी कि नेप के अकॉर्डिंग जो पेपर बनाया गया था वो है। तो इस पेपर का नाम है cytology genetic and infectious disease यानी कि इन्फेक्शियस डिजीजेज है, ठीक। तो एक पेपर कोड का नाम है, पेपर कोड आपको दिख रहा होगा, ठीक, पेपर कोड आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे आपको रोल नंबर फिल करना होता है जो आपके जो है कि एडमिट कार्ड में दिया होता है, ठीक। यदि आपका पेपर सब्जेक्टिव या फिर ऑब्जेक्टिव होने वाला है, अगर सब्जेक्टिव होगा तो आपको एक आइडिया तो ज़रूर हो जाएगा कि क्वेश्चन कहाँ से पुटअप होने वाले हैं। अगर आपका क्वेश्चन पेपर, अ, ऑब्जेक्टिव होगा तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है ये वीडियो, ठीक। तो आपको इसमें क्या होगा, यहाँ पे आपको अपना अनुक्रमांक डालना होगा, किसमें, शब्दों में, यहाँ पे अंकों में हो गया, ठीक, यहाँ पे शब्दों में। आपको जो पेपर की टाइमिंग है लगभग वन बाई वन बाई, अ, एक से वन बाई टू यानी कि डेढ़ घंटे का टाइम दिया जाता है। जो क्वेश्चन पेपर आपका कितने में होना है, सेवेंटी मार्क में होगा। कितने मार्क में होगा, सेवेंटी अंक में होने वाला है, ठीक। अच्छा, कुछ निर्देश दिए गए, कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए जो आप अपने अनुसार इसको पढ़ लीजिएगा। एक बार इंस्ट्रक्शन आपको दिखा देते हैं, आप इस वीडियो को पॉज करके देख लीजिएगा कि क्या-क्या इसमें, अ, कहा गया है, ठीक। तो यह तो हो गई इंस्ट्रक्शन की बात, ठीक। तो अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने पेपर की तरफ। तो पहला पेपर इसमें रफ कार्य करने के लिए देता है, ठीक। यदि मान लीजिए आपकी कोई डाउट क्वेश्चन हो, ठीक, आप यहाँ पे अपने रफ को कर सकते हैं, ठीक। अच्छा, आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया है। तो आइए चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। पहले क्वेश्चन में क्या दिया गया है उसको देखते हैं। तो पहले क्वेश्चन में पूछा गया है the nature of the spread of communicable disease of termed, ठीक, यानी कि संचारी रोग को, संचारी रोगों के प्रसार की प्रकृति को क्या कहा जाता है, ठीक, यानी कि जो संचार में, यानी कि जो वायुमंडल में, प्रकृति में, ठीक, प्रकृति में जो रोग फैलता है उसे क्या कहते हैं, उसे परजीवी कहते हैं कि प्रतिरक्षा कहते हैं, ठीक, परजीवी विज्ञान कहते हैं, प्रतिरक्षा विज्ञान कहते हैं, महा महामारी विज्ञान कहते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या आंसर हो जाएगा, एपिडेमियोलॉजी, ठीक, एपिडेमियोलॉजी यानी कि महामारी विज्ञान, ठीक, एपिडेमियोलॉजी, ठीक। अच्छा, आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन पूछा गया है द जर्म थियरी, कौन सी theory, germ theory of disease was postulated by, ठीक, यानी कि जो एक जर्म थियरी है, ठीक, यानी कि germ theory of disease was postulated by, यानी कि इसमें पूछा गया रोग का रोगाणु सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, ठीक, तो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो पहला है हिप्पोक्रेट्स, कौन है, Hippocrates, Edward Jenner, Hippocrates, Edward Jenner, Lamarck और डार्विन, लेमार्क और डार्विन, और चौथा है पाश्चर और कोच। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या आंसर होगा इसका, पाश्चर एंड कोच। तो इसका चौथा आंसर सही हो जाएगा, पाश्चर एंड कोच, ठीक। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपने हम तीसरे क्वेश्चन की तरफ। वह कारक, यानी कि क्वेश्चन पूछा गया है the agent which carry a disease from the individual to another is called, यानी कि ऐसा रोग, ठीक, ऐसा रोग या फिर वह कारक जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचता है, ठीक, यानी कि ऐसा कारक जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचता है उसे क्या कहते हैं, यानी कि the agent which carry a disease from one individual to to an other individual, ठीक, तो उसे क्या कहते हैं, उसे वेक्टर कहते हैं कि मेजबान कहते हैं, परजीवी कहते हैं, या इनमें से कोई नहीं, यानी कि vector, host, parasite, none of these. तो इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वेक्टर, क्या हो जाएगा, वेक्टर, ठीक। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। चौथे क्वेश्चन में पूछा गया है the bacteria found in colon of human are, यानी कि मानव, मानव के, किसके, मानव के बृहदांत्र में पाए जाने वाले जीवाणु को क्या कहते हैं, ठीक, बृहदांत्र में पाए जाने वाले जीवाणु को क्या कहते हैं, किसमें पाए जाते हैं, मानव में, ठीक, यानी कि मानव के बृहदांत्र में पाए जाने वाले जीवाणु को क्या कहते हैं, तो पहला आंसर है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक, तो क्या आंसर है पहला, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक। दूसरा, दूसरे में दिया गया है क्लास्ट्रीडियम बोटुलिनम, ठीक, और चौथा, तीसरा है इस्टेरिया कोलाई, ठीक, और चौथा है नन ऑफ these. तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीसरा, इस्टेरिया कोलाई, ठीक। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन की तरफ। तो जॉन्डिस is caused by, यानी कि पीलिया रोग किसके द्वारा होता है? तो पोर्क द्वारा, पोर्क मतलब होता है सुअर का मांस, ठीक। फिर था एक्सेसिव शुगर यानी कि अत्यधिक चीनी से, ठीक, कंटामिनेटेड वाटर या फिर कुक एक्सेसिव ईटिंग ऑफ कुकुरमा यानी कि कुकुरमा का अत्यधिक भोजन करने से। तो यानी कि जो पीलिया रोग, पीलिया रोग होता है, ठीक, तो पीलिया रोग आपको पता ही होगा किसके द्वारा होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्या? कंटामिनेटेड वाटर। क्या हो जाएगा? कंटामिनेटेड वाटर हो जाएगा, ठीक, इसका सही आंसर हो जाएगा कंटामिनेटेड वाटर, ठीक। अच्छा आगे बढ़ते हैं, कंटामिनेटेड वाटर दूषित पानी। छठा क्वेश्चन पूछा गया था heating food of 100 degree Celsius, यानी कि 100 डिग्री सेल्सियस पे जब भोजन को 100 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने से निम्नलिखित बीमारियों को छोड़कर बाकी सभी बीमारियां बचा जा सकता है, ठीक। यानी कि अगर आप भोजन को 100 डिग्री तक उसको बॉयल करते हैं, ठीक, तो कौन-कौन से रोग से आप बच सकते हैं, ठीक, और किससे नहीं बच सकते उसी के बारे में यहाँ पे पूछा गया है, ठीक। तो पहला है हैजा यानी कि कोलेरा, ठीक, दूसरा है बूटालिज्म, ठीक, क्या है? बूटालिज्म। फिर उसके बाद है हेपेटाइटिस बी, फिर है सोलेनम, सोलेनम इन्फेक्शन, ठीक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्या? सोलेनम इन्फेक्शन, ठीक, इससे आप बचा जा सकता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, एड्स, एड्स क्या है? तो एड्स एक प्रकार का क्या है? एड्स एक प्रकार का वायरस बोर्न डिजीज है, यानी कि वायरस जनित रोग है। क्या है? वायरस जनित रोग है। आपको पता है कि वायरस एड्स किसके द्वारा होता है? वायरस के द्वारा होता है। तो बाकी आंसर क्या हो जाएंगे? रॉन्ग हो जाएंगे। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? वायरस जनित रोग। आगे बढ़ते हैं अपने आठवें क्वेश्चन की तरफ। पोलियो वायरस इंटर्स थ्रू, यानी कि पोलियो वायरस जो होता है वो किसके द्वारा हमारे शरीर में जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? फूड एंड वाटर के द्वारा, ठीक, फूड और वाटर के द्वारा, यानी कि पहला आंसर इसका सही हो जाएगा फूड एंड वाटर के द्वारा, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन में पूछा गया कि one of the following disease, ठीक, one of the following disease in a communicable disease, यानी कि एक संचारी रोग कौन है, इनमें से कौन संचारी रोग है? तो आपका आंसर हो जाएगा अमीबियासिस। जो अमीबियासिस है यह संचारी रोग है, ठीक। कैंसरस ये भी संचारी रोग नहीं है, ठीक, मधुमेह भी नहीं है, रिकेट्स भी नहीं है, तो कौन सा आंसर सही हो जाएगा आपका? चौथा, अमीबियासिस, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
Trypanosoma caused by, trypanosoma किसके द्वारा फैलता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा किसके द्वारा फैलता है, तो इस, इस यह है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्लीपिंग सिकनेस। स्लीपिंग सिकनेस का यह कारण है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। Infection of Ascaris caused by, ठीक, एस्कैरिस का रोग यानी कि एस्कैरिस का संक्रमण किसके द्वारा होता है? तो यह हो जाएगा तो जो है कि एस्कैरिस जो डिजीज होता है यह मक्खियों के द्वारा फैलता है। किसके द्वारा? मक्खियों के द्वारा फैलता है, ठीक, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा सही। यानी कि यह मच्छर काटने से मक्खी, अ, तो, मतलब ये मक्खियों के परेशान करने से नहीं, मच्छर के काटने से होता है, ठीक। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। Microfilaria is found in the peripheral blood of man during, यानी कि मनुष्य के परिधि में, ठीक, परिधि रक्त में माइक्रोफाइलेरिया, जो माइक्रोफाइलेरिया एक बैक्टीरिया जीवाणु है, वह मनुष्य में यानी कि जब ब्लड होता है उसमें कैसे फैलता है, ठीक। तो यह कब फैलता है? यह कभी भी फैल सकता है, ठीक। तो इसमें दिया है दिन का समय में, रात के समय में, दिन और रात के समय में, तो इसका चौथा आंसर सही हो जाएगा, यह कभी भी फैल सकता है, ठीक। सॉरी, ये इसका थर्ड आंसर सही हो जाएगा, कब यह दिन और रात के समय दोनों में, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग। द करेंट, ठीक, द करेक्ट ह्यूमन क्रोमोसोम, ठीक, the correct human chromosome number was first reported by, ठीक, यानी कि सही मानव गुणसूत्र संख्या सबसे पहले किसके द्वारा सूचित किया गया था, यानी कि सबसे पहले कौन बताया था कि मानव में क्रोमोसोम संख्या इतनी होती है, ठीक। तो सबसे पहले किसने बताया था, तो हो जाएगा ताजियो एंड लेवन ने। किसने? ताजियो एंड लेवन ने बताया था, ठीक। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। ह्यूमन फीमेल है, यानी कि मान, अ, मानव महिलाओं के पास होता है, क्या होता है? टू पेयर ऑफ एलोसोम्स, ठीक, forty six autosomes, twenty three pair of autosomes और फोर्टी फोर ऑफ ऑटोसोम्स, यानी कि आपके पास एलोलो की संख्या कितनी, मतलब जो एलील होती हैं, ठीक, उसकी संख्या दो जोड़ा है कि ऑटोसोम आपके पास है वो फोर्टी सिक्स है, या फिर तेईस जोड़े ऑटोसोम है, या फिर चौवालीस जोड़ी, चौवालीस ऑटोसोम है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चौवालीस जोड़े ऑटोसोम, ठीक, इसका सही आंसर ये हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम। अच्छा, सबसे ज़्यादा देखने को क्वेश्चन यहाँ पे किस यूनिट से मिल रही है? डिजीज से। तो यह एक पता चल जाता है कि आपको किस यूनिट से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, ठीक। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करके जरूर जाइएगा। अगर आपको इस पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे WhatsApp number Nine five nine eight, nine five nine eight three zero eight zero four four पे व्हाट्सएप के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज करके आप ये पीडीएफ हमसे प्राप्त कर सकते हैं, या फिर आप हमारे टेलीग्राम पे जुड़ करके वहाँ से पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं अपने सिक्सटीन यानी कि सोलहवें क्वेश्चन पे। ठीक, तो गायने कॉस्ट कोमामास्टिया, ठीक, जो गायने कोमामास्टिया होता है ये एक प्रकार का क्या है, सिम्पटम है। तो यह किसके द्वारा होता है, ये लक्षण किसका है, तो यह पूछा गया है इस क्वेश्चन में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सार्स तो होगा नहीं, ठीक, डाउन फिल्टर भी, डाउन सिंड्रोम भी नहीं है, टर्नर सिंड्रोम भी नहीं है, तो ये किसका, आ, किसका लक्षण है, क्लाइनफेल्टर का, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम का यह लक्षण है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। The sex chromatin was discovered by, यानी कि सेक्स क्रोमेटिन की खोज किसने की थी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या आंसर हो जाएगा इसका सही, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ये वाला, बर्न और बर्टाम ने। ठीक, बर्न और बर्टान ने इसको खोजा था। ठीक, ये सब गलत है। अगले क्वेश्चन पूछा गया कि Barr body is found in, यानी कि बर्न बॉडी किसमें पाया जाता है, तो मेल सोमैटिक सेल में, कि, कि मेल जर्मिनल सेल में, कि फीमेल सोमैटिक सेल में, कि फीमेल जर्मिनल सेल में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, फीमेल जर्मिनल सेल। क्या हो जाएगा, फीमेल जर्मिनल सेल। आगे बढ़ते हैं हम लोग, द जेनेटिक, ठीक, counsellor can identify heterozygous individual, यानी कि आनुवंशिक परामर्शता विषम युग्मी व्यक्तियों की पहचान किसके द्वारा की जाती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या आ जाएगा इसका सही आंसर होगा स्क्रीनिंग प्रोसीजर, ठीक, यानी कि स्क्रीनिंग प्रक्रिया के द्वारा। ठीक, अच्छा, आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ हमने हम लोग, the status of foetus for genetic counselling can determine by, यानी कि आनुवंशिक परामर्श के लिए भ्रूण की स्थिति निम्न द्वारा निर्धारित की जाती है। तो किसके द्वारा किसकी स्थिति निर्धारित की जाती है परामर्श में, आइए उसको देखते हैं किसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एनीसेंटेसिस, ठीक, एनीसेंटेसिस, यानी कि इसका तीसरा आंसर क्या हो जाएगा, एमनी, ठीक, एमनीसेंटेसिस इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग ट्वेंटी वाले क्वेश्चन पे हो गया, अब ट्वेंटी वन पे चलते हैं। ठीक, तो इसमें पूछा गया है ड्यूट्रोरापेनिया, ठीक, ड्यूट्रोरानोपिया क्या है, ड्यूट्रोरानोपिया इज ए डिजीज, ठीक, जो ड्यूट्रो पिया है, एक क्या है, ये बीमारी है, ठीक। When three when there is no infection आप, यानी कि ऐसा बीमारी जब मतलब पूछा गया है कि न्यूट्रो एक बीमारी है जब रंग, ठीक, की धारणा नहीं बदलता। कब कब ऐसा होता है कि जब मतलब डिजीज ये कब होता है और जब ये धारणा नहीं फैलता, तो इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा क्या, ग्रीन, ठीक, इसका सही आंसर हो जाएगा ग्रीन, यानी कि हरा जब रहेगा रंग तब यह धारणा नहीं बदलेगा, तो इसका सही हो जाएगा ग्रीन, ये गलत है, ठीक, इसका सही आंसर हो जाएगा ग्रीन, ठीक। आगे बढ़ते हैं, Mendel is called of father of क्या कहते हैं, तो मेंडल को फादर ऑफ जेनेटिक कहा जाता है, ठीक। मेंडल क्या कहते हैं, फादर ऑफ जेनेटिक्स। अच्छा आगे बढ़ते हैं, ए बी ओ एक प्रकार का यह क्या है, ब्लड ग्रुप है, ठीक। ब्लड ग्रुप सिस्टम एक्सहिबिट्स, यानी कि ए बी यू जो रक्त का समूह होता है, ब्लड का ग्रुप होता है, प्रणाली किसके द्वारा प्रदर्शित करती है, तो यह हो जाएगा आपका आंसर, क्या हो जाएगा ये आपका ये आंसर हो जाएगा मल्टी एलिज्म, यानी कि एकाधिक एलिज्म, यानी कि इसका तीसरा आंसर, सॉरी दूसरा आंसर आपका सही हो जाएगा मल्टी एलिज्म, यानी कि एकाधिक एलिज्म, ठीक, ये आपका गलत है यहाँ पे, ठीक। अच्छा अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं, how many possible genotype are there for the blood group, यानी कि ए बी यू समूह, ठीक, जो ए बी ओ रक्त समूहों में कितने प्रकार के संभावित जीनोटाइप पाए जा सकते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिक्स, ठीक, क्या हो जाएगा सिक्स। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले क्वेश्चन में ये पूछा गया है, a man with blood group B marry a woman with blood group A and their first child child is having group B, what is the genotype of child, यानी कि एक, ठीक, ब्लड ग्रुप वाला, यानी कि ब्लड ग्रुप बी वाला एक पुरुष है, ठीक, और ब्लड ग्रुप ए वाली एक क्या है, लड़की है, यानी कि एक का ब्लड ग्रुप क्या है बी, किसका, मेल का, ठीक, मेल का, और फीमेल का ब्लड ग्रुप क्या है, फीमेल का ब्लड ग्रुप क्या है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे फीमेल का ब्लड ग्रुप क्या है, बी है, ठीक। जब इन दोनों लोग की शादी होती है तो पूछ रहे हैं कि इसमें जो ब्लड ग्रुप होगा वो क्या होगा, तो वो ब्लड ग्रुप होगा आई बी आई, ठीक, क्या हो जाएगा आई बी आई, यानी कि इसमें यही पूछा गया है कि ब्लड ग्रुप बी वाला एक पुरुष ब्लड ग्रुप ए वाली लड़की से शादी करता है तो उसका और उसके पहले बच्चे का ग्रुप बी होता है, ठीक, जीनोटाइप का जीनो मतलब बच्चे का जीनोटाइप क्या होगा, तो हो जाएगा ए बी आई, ठीक, आई बी आई हो जाएगा, क्या हो जाएगा आई बी आई, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, In Lathyrus odoratus the cross between two purple flowered plant give a white flowered progeny, ठीक। This is due to, यानी कि जो ये लेंथरस गंधक है, इस लेंथरस गंधक में दो बैंगनी फ्लावरों वा-, वाले पौधे के बीच संकरण कराया जाता है, ठीक। एक सफ़ेद फूल वाली संतान दी, इसका क्या कारण है आपको ये बताना है। यानी कि जो लेंथरस गंधन होते हैं, ये दो बैंगन के फूल जब इसके बीच में क्लास क्रॉस कराया जाता है, यानी कि फ्लावर है दो टाइप के, ठीक, बैंगनी फूलों में, दो बैंगनी फूलों में जब क्रॉस कराया गया तो एक सफ़ेद फूल उत्पन्न हो जाता है। तो इसका क्या कारण है बस यहीं पे जानना है। तो इसका क्या कारण है, तो इसका होगा अलगाव तो होगा नहीं, इसका सही आंसर हो जाएगा पूरक जीन। पूरक जीन के द्वारा ऐसा यह हुआ, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Two man two non allelic genes produced new phenotype when present together but fail to the independently are called, यानी कि दो गैर युग्मक, ठीक, दो गैर युग्मक जीन एक साथ उपस्थिति होने पर एक नए जीनोटाइप उत्पन्न करते हैं, लेकिन स्वतंत्र रूप से ऐसा करने में विफल होते हैं। तो उसको क्या कहते हैं, तो उसका नाम दिया जाता है पूरक जीन। उसका भी नाम क्या दिया जाता है, पूरक जीन, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले, अगले, अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, 31 पे। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है, सॉरी, 28 पे, अ, जी, genes not located within the nucleus are almost always found in, यानी कि नाभिक के भीतर स्थित जीन लगभग हमेशा पाया जाता है। तो नाभिक के भीतर जो जीन प्रेजेंट होता है वो कहाँ पाया जाता है, हमेशा नहीं पाया जाता, ठीक। तो राइबोसोम के अंदर, किसके अंदर, यहाँ पे बताया गया कि राइबोसोम के अंदर नहीं पाया जाता है। तो आपका ये क्वेश्चन सही हो जाएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग। In which made up of inheritance do you expect more maternal influence among the offspring, यानी कि वंशानुक्रम की किस विधि से, किस विधि में आप संतानों में अधिक मातृ प्रभाव की अपेक्षा करते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा साइटोप्लाज्मिक का। किसका, साइटोप्लाज्मिक का, साइटोप्लाज्मिक का। आगे बढ़ते हैं थर्टी, थर्टी वाले क्वेश्चन पे। तो एक्सट्रेंडुनुक्लियर यानी कि एक्सट्रेंडुकुलर, ठीक, nuclear inheritance is caused, Consequence of presence of gene in, यानी कि जो एक्स्ट्रा ट्रांसन्यूक्लियर होता है, इनहेरिटेंस होते हैं, ठीक, इनहेरिटेंस होते हैं, तो निम्नलिखित जीन की उपस्थिति का परिणाम है। यानी कि जो एक्स्ट्रा न्यूक्लियर, ठीक, जो एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इनहेरिटेंस होती है जिसमें एक्स्ट्रा एक से ज़्यादा न्यूक्लियर पाया जाए, जीन की उपस्थिति का, किस जीन की उपस्थिति का परिणाम है, यानी कि किस जीन के द्वारा, ठीक, किस जीन के द्वारा एक्स्ट्रा न्यूक्लियर पाया जाता है, एक्स्ट्रा न्यूक्लियर हेरिटेंस पाया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाए क्या, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के द्वारा, ठीक, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के द्वारा, ठीक। एक्स्ट्रा इनहेरिटेंस क्रोमोसोम किसके द्वारा पाया जाता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट द्वारा। What is episome, तो एपिसोम क्या है, तो एपिसोम एक प्रकार क्या क्या है, न्यूक्लियाइड से जुड़ा हुआ बैक्टीरिया है, ठीक, जो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल वंशागति की सामग्री है, यानी कि एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल एक क्या हेरिडिटी मटेरियल है, किसका, बैक्टीरिया का, जो कहाँ पाया जाता है, न्यूक्लियोइड में, ठीक, किसमें, न्यूक्लियोइड में। अच्छा, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The organism chosen by Mendel to explain the law of inheritance was, यानी कि मेंडल द्वारा विरासत के नियमों की व्याख्या करने के लिए किया गया जीव था, तो क्या था, पैसम सटाइवम, यानी कि मटर का पौधा था जिसपे मेंडल ने अपना वर्क किया था, जिसको हम लोग पाइसम, जिसका बॉटनिकल नेम पाइसम सटाइवम होता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ थर्टी थ्री पे। तो which of the following considered as a recessive character of Mendel, यानी कि निम्नलिखित में से किसे मेंडल का पुनरावृत्ति लक्षण कहा गया, यानी कि रिसेसिव कैरेक्टर किसे कहा गया था, तो झिर्रीदार जो बीज निकली थी, यानी कि रिंकल जो सीड थी, उसको इनका लक्षण कौन सा लक्षण माना गया था, रिसेसिव। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Gametes are never hybrid, this is a statement of law, यानी कि जो युग्मक का कभी संकर नहीं होते, यानी कि कभी सीड, ये मतलब जो सीड होते हैं युग्मक में जो सीड बनते हैं वो हाइब्रिड नहीं हुआ था, ये मतलब कानून, यानी कि यह, अ, अ, क्या, यह स्टेटमेंट, यह स्टेटमेंट किसने दिया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा सेग्रीगेशन। क्या हो जाएगा, सेग्रीगेशन, यानी कि अलगाव। सेग्रीगेशन का मतलब होता है अलगाव, ठीक। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग थर्टी फाइव पे।
थर्टी फाइव में पूछा गया कि Mendel formulated the law of purity of gametes in the basis of, यानी कि मेंडल ने, किसने? मेंडल ने, यानी कि मेंडल ने युग्मकों की शुद्धता का नियम, मेंडल ने जो युग्मकों की शुद्धता का नियम दिया था वो किस पे दिया था, किस पे आधारित था? तो वो था मोनो हाइब्रिड क्रॉस पे, यानी कि मोनो हाइब्रिड क्रॉस पे वह आधारित था। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Which of the following in the monohybrid ratio, यानी कि जो मोनोहाइब्रिड रेशियो क्या उसका जो मोनोहाइब्रिड क्रॉस होता है उसका अनुपात रेशियो क्या होता है? तो उसका अनुपात थ्री इस टू वन होता है, यानी कि इसमें तीन तो एक लंबा होता है, एक बौना पौधा तथा दो कैसे होते हैं, लंबा मतलब, अ, लंबे बौने के बीच का होता है, यानी कि तीन लंबा मान लिया गया था और एक बौना, तीन लंबा और एक बौना, यानी कि थ्री इस टू वन हो गया था। आगे बढ़े, if two allele comes together, यानी कि जब दो युग्मक एक साथ आते हैं ना, तो only one is able to express itself, तो एक ही अपने आप को क्या कर पाता है, एक्सप्रेस कर, कर पाता है, तो इसे क्या कहते हैं, इसे हम लॉ ऑफ डोमिनेंस का नाम देते हैं, यानी कि जब एक ही एलील अपने आप को एक्सप्रेस कर पाता है, साथ में दो होते हैं और एक्सप्रेस कौन करता है, अपने आप को एक करता है, तो उसको लॉ ऑफ हेरिटेंस बोलते हैं। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। A gene is said to dominate if, यानी कि एक जीन को प्रभावित कहा जाता है तो उसका सही आंसर हो जाएगा it never express any one any condition, if it express only in the heterogenic condition, ठीक, it express its effect only in the homozygous condition, ठीक, ऊपर वाला हेट्रोजाइगस कंडीशन, नीचे वाला homozygous condition, if the both in heterozygous condition और होमोजाइगस कंडीशन। तो यानी कि जब, आ, जो डोमिनेंट होते हैं, प्रभावी होते हैं, एक जीन को प्रभावी कहा जाता है, तो उसमें है, अ, मतलब कौन हो सकता है, उसमें विषम युग्म भी हो सकता है और समयुग्म की भी हो सकता है, यानी कि हेट्रोजाइगस भी हो सकती है और, अ, होमोजाइगस भी हो सकती है, यानी एलील दोनों अपने आप को डोमिनेट कर सकता है, चाहे वो हेट्रोजाइगस हो चाहे वो कौन हो, होमोजाइगस, यानी कि समयुग्म की और विषम युग्म की दोनों। When an F1 individual is crossed with its either of the two parents, the cross is known as, यानी कि जब एफ वन व्यक्ति को दोनों में से, जब एक एफ वन व्यक्ति को दूसरे में से किसी एक के साथ क्रॉस कराया जाता है तो माता-पिता के क्रॉस से जाना जाता है, तो उसका क्या नाम होता है, तो उसका नाम होता है बैक क्रॉस। क्या होता है, बैक क्रॉस। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग। The genotype of a plant, एक प्लांट का फिनोटाइप क्या होता है, यहाँ पे जीनोटाइप दिखा है, ठीक, यहाँ पे फिनोटाइप लिखा है, तो इसको ध्यान देते हैं हम लोग। फिन, यहाँ पे जीनोटाइप है of a plant showing the cominant, sorry dominant phenotype can be determined, यानी कि एक फिनोटाइप, ठीक, वाले पौधे का जीनोटाइप निर्धारित किया जाता है। यानी कि अगर कोई पौधा क्या है फिनोटाइप दिखाई पड़ा, यानी कि आप उसके जीन यानी कि बाहरी स्ट्रक्चर को देख के आप लोग बता दे रहे हैं कि ये पौधा है, और जीनोटाइप देख के बताना हो तो वो किसके द्वारा संभव है, तो वो किसके द्वारा होता है, तो वो होता है, वो होता है वंशा यानी कि पेड्री, पेड्री एनालिसिस द्वारा, ठीक, पेड्री एनालिसिस के द्वारा आप उसको बता सकते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं 41 पे। 41 पे पूछा गया है कि phenotype hybrid ratio in F one generation, यानी कि जो फिनोटाइप होता है, फिनोटाइप में जो एफ वन का जनरेशन क्या होता है वही इसमें पूछा गया है। तो फिनोटाइप में जो एफ वन एफ टू पीढ़ी का जनरेशन होता है वो nine is to three is to three is to one होता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग। From a cross A A B small B, यानी कि फ्रॉम जब क्रॉस किसके किसके बीच में कराया जाए, एक दो है कैपिटल ए, फिर एक है कैपिटल बी और स्मॉल बी, फिर है small A small A capital B small B, ठीक। The genotype A capital A small A capital B capital B comma small A sorry capital A small A capital B small B capital A small A small B small B, फिर small A small A small B small B will be obtained in the following ratio, यानी कि जब क्रॉस इन दोनों के बीच कराया जाता है तो चार प्रकार के जीनोटाइप मिलते हैं, ठीक से, ठीक चार प्रकार के अनुपात प्राप्त होते हैं, उसी अनुपात का नाम बताना है, तो वह अनुपात कौन सा मिलता है, तो आपको one is to one is to one is to zero आपका अनुपात मिलेगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं। Incomplete dominance is in is shown by, ठीक, जो अधूरा प्रभुत्व किसके द्वारा दिखाई पड़ता है, तो वह हो जाएगा आपका मिराबिलिस, किसके द्वारा, मिराबिलिस के द्वारा, ठीक, मिराबिलिस के द्वारा दिखाई पड़ता है। आगे बढ़ते हैं। Who said, किसने कहा था ओमनी सेलुला ई सेलुला, यानी कि ओमनी सेलुला ई सेलुला का किसने कहा था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा विरचो, विरचो। आगे बढ़ते हैं हम लोग 45 पे।
The main differences between a individual animal and plant lies in, यानी कि एक विभाजित जानवर और पौधों के, पौधों कोशिका के मुख्य अंतर में निहित होता है। तो वह जैसे एक मनुष्य में और एक प्लांट में, एक मनुष्य और एक प्लांट में किस चीज़ का मतलब डिफरेंसेस होता है, अंतर होता है, निहित होता है, अंतर निहित होता है, तो सेल प्लेट फॉर्मेशन का, किसके, सेल प्लेट फॉर्मेशन का, ठीक, यानी कि प्लांट में सेल प्लेट का फॉर्मेशन होता है और उसमें नहीं होता। The term mitosis was produced by, ठीक, तो माइटोसिस यानी कि जो माइटोसिस डिवीजन होता है, टर्म किसने, यानी कि जो माइटोसिस शब्द होता है किसने दिया था, तो इसका आंसर हो जाएगा फ्लेमिंग ने। किसने दिया था? फ्लेमिंग ने। The series of changes that occurs in the newly formed cell it it grown it, uh, sorry till it grown and divided to the form of daughter cell are called, यानी कि नवगठित, एक नवगठित कोशिका यानी कि नई कोशिका में तब तक होने वाले परिवर्तनों की श्रृंखला बढ़ती है जब और विभाजित होकर संतति बनाए कोशिकाएँ बनाती है। यानी कि इंटरफेज होता है एक, सॉरी, एक सेल साइकिल होती है, ठीक, क्या होता है, सेल साइकिल होती है, उसमें जो नई कोशिकाएँ होती हैं वो तब तक परिवर्तन होती रहती है, कब तक, जब तक उसमें क्या होती है, संतति का फॉर्मेशन नहीं बन जाता, तो कहाँ होती है, सेल साइकिल में यह क्रिया होती है, ठीक। तो synthesis of RNA and protein takes place in, यानी कि प्रोटीन और आरएनए का फॉर्मेशन कहाँ होता है, तो हो जाएगा G one and G two phase में। Karyokinesis differ the cytokinesis, it is in, as involve division of, यानी कि जो आपका क्या कैरियोकाइनेसिस होता है और साइटोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस का मतलब क्या होता है और साइटो, साइटोकाइनेसिस का मतलब क्या होता है, यानी कि कैरियोकाइनेसिस का मतलब ये हुआ कि न्यूक्लियस का डिवीजन होना और साइटोकाइनेसिस का मतलब होगा साइटोप्लाज्म का डिवीजन हुआ, ठीक, साइटोप्लाज्म का डिवीजन होना और न्यूक्लियस का डिवीजन होना, तो क्या है ये, तो साइटोकाइनेसिस और कैरियोकाइनेसिस से अलग है, ठीक, ये एक दूसरे से क्या है, अलग है, क्योंकि इसमें किसका विभाजन होता है, क्योंकि इसमें आपका न्यूक्लियस का विभाजन होता है, किसमें, कैरियोकाइनेसिस में, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, हम लोग फोर्टी, मतलब फोर्टी नाइन पे आ गए थे, यहाँ पे हमको फिफ्टी पे चलना होगा, फिफ्टी पे, ठीक।
हम लोग कहाँ पहुँचे, सिक्सटी फाइव फिफ्टी पे, ठीक, फिफ्टी। तो पूछा गया फिफ्टी में क्वेश्चन ये है, यहाँ पे हम लोग हो गया था, ये वाला पढ़ना था। Which of the phase of mito mitosis is the longest, यानी कि समसूत्री विभाजन में कौन सी अवस्था सबसे लंबी होती है? तो समसूत्री विभाजन में प्रोफेज, कौन सा फेज? प्रोफेज, तो हो जाएगा आपका प्रोफेज सबसे लंबी होती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Spindle apparatus is made of, यानी कि जो स्पिंडल उपकरण होता है, स्पिंडल जो अपरेचर होते हैं वो किसके द्वारा बनता है? तो होता है माइक्रोट्यूबुल्स द्वारा, यानी कि सूक्ष्म नलिकाओं के द्वारा। आगे बढ़ते हैं हम। माइटो माइटोसिस रिजल्ट इन, यानी कि समसूत्री विभाजन का परिणाम क्या है? तो समसूत्री विभाजन का परिणाम में क्या होता है, इसमें न तो चेंज होता है, इसमें क्रोमोसोम नंबर, क्रोमोसोम नंबर का परिवर्तन नहीं होता, ठीक, समसूत्री में। आगे बढ़ते हैं, क्रॉस ओवर अकरिंग ड्यूरिंग, यानी क्रॉसिंग ओवर अकर्स ड्यूरिंग, यानी कि क्रॉसिंग ओवर किसके दौरान होता है? तो क्रॉसिंग जो ओवर होता है वह, वह किसके द्वारा होता है? पच्चीटीन, किसके द्वारा? पच्चीटीन के द्वारा होता है, ठीक, पच्चीटीन के द्वारा होता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Which of the following would not be considered part of cell cytoplasm, या निम्नलिखित में से किसी कोशिका का कोशिका द्रव्य का हिस्सा नहीं माना जाता है। यानी कि कोशिका द्रव्य का हिस्सा कौन नहीं है, तो आपका आंसर हो जाएगा क्या? साइटोप्लाज्म। कहाँ, सॉरी पहले देखिए जो ये राइबोसोम होते हैं ये तो साइटोप्लाज्म में ही पाया जाता है, तो ये इसका ये तो आंसर होगा नहीं। न्यूक्लियस भी साइटोप्लाज्म होता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी न्यूक्लियस में यानी कि न्यूक्लियस के अंदर साइटोप्लाज्म होता है। ये माइक्रोट्यूब्यूल्स यानी कि माइक्रोट्यूब्यूल्स में क्या होता है, स्केलेटल ऑफ सेल्स होते हैं, तो इसका आंसर यही हो जाएगा, ये नहीं पाया जाता। अच्छा, द कॉमन फीचर एमंग, ठीक, amongst nucleus, chloroplast and mitochondria, ठीक, माइटोकॉन्ड्रियंस इज, यानी कि केंद्र, क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया के बीच सामान्य विश्लेषण है। तो इन दोनों के अंदर, सॉरी, इन तीनों के अंदर, केंद्रक के अंदर, ठीक, और साइटोप्लाज्म के अंदर और क्लोरोप्लास्ट के अंदर, इन तीनों के अंदर डीएनए पाया जाता है। यही क्या है, सामान्य विशेषता है। Structure of nucleus involves factories, ठीक, यानी कि परमाणु लिफाफे, लिफाफे की संरचना सुविधा प्रदान करती है, सुविधा प्रदान करती है। तो वह किसके अंदर होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्या, न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक एक्सचेंज ऑफ मटेरियल, यानी कि न्यूक्लियोसाइटिक प्लाज्मा एक्सचेंज ऑफ मटेरियल में ऐसा होता है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग।
फिफ्टी सेवन पे, फिफ्टी सेवन पे हमको दे चलना है, ठीक। तो फिफ्टी सेवन में पूछा गया है, क्या पूछा गया है फिफ्टी सेवन पे, तो पूछा गया है in nucleoplasm is con conspicuous body, ठीक, यानी कि न्यूक्लियोप्लाज्म में गोलाकार आकार का एक विशिष्ट शरीर एक निश्चित स्थान पर एक विशिष्ट गुणसूत्र से जोड़ा जाता है तो उसे क्या कहा जाता है, तो उसे हम लोग न्यूक्लियस कहते हैं, ठीक, न्यूक्लियस कहते हैं। आगे बढ़ते हैं फिफ्टी एट पे, the proteins associated with nucleic acid are, यानी कि जो प्रोटीन्स होते हैं वो हिस्टोन प्रोटीन के बने होते हैं। हिस्टोन का, किसका, हिस्टोन का, तो इसका आंसर हो जाएगा histone. 59 which sugar is present in nucleus nucleic acid, यानी कि न्यूक्लिक एसिड में पेंटोज शुगर पाया जाता है। कौन सा, पेंटोज शुगर पाया जाता है। DNA duplication is term, DNA duplication यानी कि को जो टर्म होता है दोहराव जिसे कहा जाता है उसको क्या कहते हैं वो लोग, उसको हम रेप्लिकेशन के नाम से भी जानते हैं। आगे बढ़ते हैं, the number of nucleotide pair in a complete piece of Z D N A, यानी कि जो जेड डी एन ए होता है उसमें बारह होते हैं। क्या जेड डी एन ए का जो कंप्लीट होता है उसमें बारह होता है। आगे बढ़ते हैं, न्यूक तो परमाणु डीएनए प्रोटीन संश्लेषण के लिए सूचना भेजता है तो वो कौन है, मैसेंजर आरएनए यानी कि एमआरएनए, ठीक। आगे बढ़ते हैं, the major constituent of biological membrane is, यानी कि जैविक झिल्ली का प्रथम, प्रथम, सॉरी, प्रमुख घटक है। तो जो जैविक झिल्ली होती है उसका, उसका क्या घटक होता है, उसका होता है, क्या होता है उसका, लिपिड, ठीक, क्या होता है, लिपिड, ठीक। जैविक झिल्ली का प्रमुख घटक लिपिड होता है। आगे बढ़ते हैं, which of the following lacks the protein tubules, यानी कि निम्नलिखित में से किसमें प्रोटीन ट्यूबुल्स की कमी होती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। किसका, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Who propose the concept of unit member of tripartite structure of lipoprotein, यानी कि त्रिछत्रीय, त्रिछत्रीय लिपोप्रोटीन की संरचना के, के के लिए इकाई झिल्ली की अवधारणा का प्रस्तावित किसने किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका Robert Koch, sorry Robertson, Robertson, ठीक है, रॉबर्टसन। आगे बढ़ते हैं हम लोग छठा छियासठ पे, the most abundant lipid, lipid cell in member of, यानी कि कोशिका झिल्ली में सबसे प्रचुर मात्रा में कौन सा लिपिड की मात्रा होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि फास्फोलिपिड का। किसका? फास्फोलिपिड का, फास्फोलिपिड का। The plasma membrane of mycoplasma PPLO, जो पीपीएलओ है प्लाज्मा प्लूरोनिमोनिया, प्लूरोनिमोनिया न्यूमोकोकस जो सॉरी प्लाज्मा, ठीक, माइकोप्लाज्मा पीपीएलओ जिसको हम लोग कहते हैं, तो ये कहाँ होता है? माइकोप्लाज्मा की झिल्ली में समृद्ध है। पीपीएलओ माइकोप्लाज्मा की झिल्ली में समृद्ध है, तो कहाँ हो जाता है? कोलेस्ट्रॉल में। किसमें? कोलेस्ट्रॉल में, कोलेस्ट्रॉल में। किसमें? कोलेस्ट्रॉल में। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग सिक्सटी एट पे, ऑस्मोसिस is determined defined as, जो ऑस्मोसिस होता है इसकी परिभाषा किसके द्वारा दी जाती है? तो इसका होता, होता है आंसर उच्च विलेय सांद्रता क्षेत्र वाले क्रम विलेय सांद्रता के एक अर्ध अर्ध पारगम्य झिल्ली में विलायक अणुओं का प्रभाव है, यानी कि the flow of solvent molecules across the semi permeable membrane from the region of the higher solution concentration to a region of lower concentration, यानी कि इसका दूसरा आंसर ये वाला आंसर कौन सा, ये आंसर आपका सही हो जाएगा। ठीक, कौन सा? ये वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, Plasmolysis in a cell occurs when it kept in, यानी कि जो कोशिका में प्लाज्मोलाइसिस होता है, लिसिस होता है, तब होता है जब इसमें रखा जाता है। तो किसमें रखा जाता है प्लाज्मोलाइसिस के लिए? तो इसमें लिखा जाता है हाइपरटोनिक सोल्यूशन में, हाइपरटोनिक सोल्यूशन में, यानी कि इसका चौथा आंसर आपका सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हाइपरटोनिक सोल्यूशन, ठीक, हाइपरटोनिक सोल्यूशन में जब इसको रखा जाता है, ठीक, किसमें? हाइपरटोनिक सोल्यूशन में। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग, फिनोसाइटोसिस, फिनोसाइटोसिस इज, तो फिनोसाइटोसिस क्या है? तो फिनोसाइटोसिस क्या है? इन्फेक्शन है, सॉरी इंजेक्शन है ऑफ लिक्विड पार्टिकल का, ठीक, यानी कि तरल कणों का अंतर्ग्रहण है, तरल कणों का अंतर्ग्रहण है, यानी कि injection of liquid particle. 71 पे सार्कोसोम, सार्कोसोम आर, सार्कोसोम क्या है? तो सार्कोसोम एक प्रकार का क्या है? माइक्रो क्या है? मसल्स, क्या है? मसल्स माइटोकॉन्ड्रिया है। चौथा आंसर इसका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, Mitochondria will be found in abundance in cell tissue है, यानी कि ऊतकों की कोशिकाओं में माइटोकॉन्ड्रिया प्रचुर मात्रा में पाए जाने, पाए जाने होंगे, तो उसका क्या हो जाएगा सर? मैक्सिमम एक्टिविटी। क्या हो जाएगा? Maximum activity.
अधिकतम गतिविधि। DNA could be found in, यानी कि डीएनए में पाया जाता है। तो डीएनए में क्या पाया जाता है? तो डीएनए में आपको पता होगा कि माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। क्या पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। Krebs cycle takes place in, तो क्रेब्स, क्रेब्स साइकिल कहाँ होता है? तो क्रेब्स साइकिल माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया के कहाँ? माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। अच्छा, ribosome was discovered by, ribosome की खोज किसने की थी? तो पैलाडे ने, पॉल आडे ने, पालेड ने, पैलाडे भी बोल देते हैं लोग। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? पालेड, ठीक, पालेड। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपका समाप्त होता है। 75 क्वेश्चन था जो समाप्त हो गया, ठीक। अच्छा ठीक, अब अगले वीडियो हम लोग मिलेंगे आपसे किसी नए टॉपिक के साथ, ठीक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि हर लोग इसको देख लें। चलिए मिलते हैं अगले, अगले लेक्चर में किसी नए वीडियो के साथ। तब तक thank you to all of you.